वेल्कम बैक ओन माई चैनल मैस्विथ मैजिक आज हम लोग सिखेंगे कंस्ट्रक्शन 30 डिग्री का और 15 डिग्री का देखो बात समझना जैसे जब हम एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं तो इस पे जो ये जो एंगल बनता है वो 180 डिग्री होता है कितना होता है 180 ठीक है पैंसे बता रहें आपको देखो जैसे ये एक स्ट्रेट लाइन है इस पे जो ये सेमी सर्कल ड्रॉ करते है वो 180 फिर यहां रखे इस पॉइंट पे रखे जो कंपस यहां कट करते है वो 60 फिर यहां रखे यहां करते है तो 60 यानि ऐसे देखा जाए तो 60 60 में ये 60 60 60 में ये बट ज समझना हमें 30 मालो बनाना है कितना बनाना है 30 तो जैसे यह campus है सफ पर एक इस line लिया उस पर यह हम यह semi circle ड्राइब करेंगे यहां से तो यहां से करके जो यह cut होता है न यह 60 degree हुआ यह क्या होटा है 60 degree हुआ ठीक है अब 60 degree जो हँआ अब यहां रखकर 60 से आधा है 60 का आधा है 30 तो 30 क्या होगा? 60 के अंदर में बनेगा इधर बनेगा तो यहाँ पे रख कर फिर एक कट करते और फिर यहाँ पे रख कर कट करते फिर जो ऐसे मिलता है यह जो होता 60 यह पूरा था बात समझना यहां से यहां तक पहले 60 था लेकिन यहां रखकर यहां रखकर जो कट किया तो यह 30 इधर 30 और इधर 30 में बट गया ठीक है इधर किधर 30 30 में बट गया इधर इधर 30 में बट गया तो यह जो बना यह क्या है इधर भी 30 बना लेकिन हमें शो करना है इसलिए हम इधर 30 शो कर देंगे ठीक है देखो अब बनाते हम आपके लिए compass के help से take a line with the help of scale ठीक है अब कहीं पे भी जहां भी मन है आपका end पे बनाना end पे बना लो जिधर मन है उदर बनाओ यहां से एक semi circle draw किया done फिर यहां से यह हमने क्या draw किया 60 यह कितना कट हुआ 60 आपकी मर्जी है यह skill से मिलाओ ऐसे या ना मिलाओ भी हमें क्यूंकि 60 नहीं शो करना है हमें 30 सो करना है यानि यह तो हमें पता चलिए 60 यहां ऐसे मिला देंगे इसका नाम दे दो अब सुनो यहां रखकर एक कट कर ना है और फिर एक 60 जहां कट हुआ वहां रखकर got it एक यहां रखकर कट और एक यहां रखकर कट करना है और यह जो हुआ यह इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाना है clear यह कितना डिग्री बना यह देखो यहां तक 60 था ना तो यह किया बना 30 बना तो क्या हमें अगर हमने मैच करना होगा तो हम क्या करेंगे विद्धा हेल्प ओफ कमपस मैच करेंगे अब देखो आपने अगर चेक करना है तो आपके पास प्रोटेक्टर है देखो क्या करना, इस point को न, इस point को कैसे चेक करते हैं, आपने सही बनाई या ने, इस point को ये वाला, ये वाला point को, ठीक है, और इस line को, ये young के उपर जो लिकाने, ये वाला line, इस line को, ठीक है, इस point को आपको इस point पे रखना है, और इस line को इस line पे रखना है, ठीक है, देख आप इस line पे इस line को रखेगा और इस point को इस point पे रखेगा तो देखें exactly यह 30 degree जा रहा है देखो यह line भी coincide कर रहा है इसको ठीक है ना जब हम इस point को इस point पे रखते हैं इस line को इस line पे तो देखते हैं कि यह देखो 30 degree जा रहा है है ना यह 30 degree जा रहा है यानि हमारा correct यह 30 उपर में तो यह अपने आप ही 30 पे कोई साइड कर लेगा तो समझना करेक्ट है ठीक है आपकी मर्जी आप इधर से 30 बनाओ यह इधर से बनाओ जिधर से बना ना बनाओ चले एक और बताते हैं आपको 30 डिग्री बनाना इस साइड में बता रहे हैं ठीक है इस पॉइंट से चलिए सेमी सर्कल ड्रॉन इसका नाम दे दो और यहां से फिर एक कट यह 60 हो गया यह क्या हो गया 60 फिर 60 हो गया आपको 60 बनाने की जरूरत लाइन ड्रॉक करने की जरूरत नहीं क्योंकि हमें यहां पर कट मिल चुका है ठीक है ना फिर यहां से एक कट और एक मिनिट यहां से ठीक है यह जो जहां मिला उससे इस पॉइंट ओ को मिला देना याद रखना है मेशा कुछ लोग क्या कर देते हैं इसको ऐसे मिला देते हैं यहां से मिला देते हैं कुछ लोग कुछ लोग यहां से मिला देते हैं नहीं हमें मिला ना इसी पॉइंट से इस पॉइंट को तो देखो। फिर से थर्टी आया ना इस साइट भी थर्टी आ गया इस पोइंट को इस पॉइंट पे रखा और इस लाइन को इस लाइन पे रखा exactly 30 आ गया, है ना, इतना डिग्री है, this is 30 डिग्री, clear, अब देखो हम आपको 15 डिग्री बताएंगे कैसे बनता है, देखो 15 बनाने के लिए 30 जरूरत है, ठीके, और 30 बनाने के लिए 60 का कट जरूरत है, है ना, तो देखे, एक लाइन लीजिए, ठीक लाइन, अब 30 डिग्री देखे, 15 डिग्री देखेगा, ठीक लाइन, अच्छे ये बताओ, 60 का आधा 30, 30 का आधा 15, है ना, 15 डिग्री, तो चलो ठीक है यहां पे ही पहले हमने एक सेमी सर्कल ड्रो करना पड़ेगा ज़िए सेमी करना यह इतना भी क्योंकि हमें 60 से काम है भी 60 का कट अब यहां से रखकर कट और एक कट यहां रखकर यह जो हुआ 30 हमें 30 नहीं बनाना है 30 हमने सीख लिए हमें 15 अब देखना है तो देखो हलका सा डॉर्टेड लाइन से इसे मिला दो ठीक है ताकि हमें पता चल सके यह हो गया 30 यह कितना हो गया 30 अब 30 का आदा 15 है तो सुनो एक यहां कट रखकर करेंगे और एक कट यहां रखकर एक कहां रखा एक 30 पे रखके कट किया और एक यहां रखकर कट किया यह जो मिला फिर से इस पॉइंट को मिला देना है ठीक है और यह जो बना यह कितना डिगरी बना यह 15 डिगरी बना क्लियर है यह कितना बना 15 डिगर अगर आपको मैच करना है तो फिर से उसी तरीके से यहां रखिए देखिए थोड़ा सा हलका सहीधर हो गया है लेकिन देखिए, exactly 15 पे जा रहा है मेरा, है ना देखिए clear तो यह 15, क्या हुआ इस पे भी बना सकते, जैसे यह 30 था इस पे 15 बना सकते, एक कट यहां रख कर कट और एक यहां रख कर कट यह जो बना 15 डिग्री बन गया, यह क्या बन गया यह, this is 15 डिग्री clear यह जो बना, यह इधर 15 डिग्री बन गया यहां पे भी बना सकते है, एक यहां कट रख कर करना है एक यहां तो यह जो बना इस पॉइंट को ऐसे मिला दीज़ें कितना कितना में बटी गए यह 15 पंद्रा में इसे शो करना है 15 आप यहां पे शो कर सकते हैं देखें बात क्या होता है आप एक वाट ट्रिक समझ जाएगा तो आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा यहां रखकर 60 काटा फिर यहां रखकर एर यहां रखकर 30 काटा ठीक है 30 काटा फिर 30 काटा आधा 15 तो फिर एक यहां रखकर current यहां रखकर काट देंगे से ठीक आई तो तो वो पंद्रा-पंद्रा में बढ़ जाएगा, clear? नेक्स्ट वीड, यानि हभी तक हमने क्या देख लिया, 60 डिग्री देख लिया, 180 डिग्री देख लिया, 180 तो भाई बड़ा एज़ी ऐसे कर दिया किसी लाइन पर, semi-circle draw किया, वो 180 हो गया, 60 डिग्री बता चुके, 30 डिग्री बता चुके, 15 डिग्री बता चुके, अब हम लोग नेक्स्ट वास में देखेंगे, लाइन पर कैसे 90 डिग्री बनाते हैं, ठीक है?